Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter.
तो भाई लोगों स्वागत है आपका दिन की दूसरी वीडियो के अंदर। और बातें इतनी मसलेदार थी आपको बताने के लिए कि मेरे को लगा यार आज ही आपको वीडियो दे देते हैं, कुछ इंटरेस्टिंग बातें आपके साथ शेयर करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। WWE men's royal rumble match के लिए एक कंट्रोवर्शियल फिनिश प्लान कर रही है। ज़्यादा से ज़्यादा जो मेरे पास आपके लिए डिटेल्स है वो मैं आपको दूंगा इस वीडियो के अंदर। हमारे WWE champion Drew McIntyre Fiend के साथ मैच नहीं लड़ना चाहते, क्या वो फींड से डरते हैं? रॉ की रेटिंग्स आ चुकी हैं। The rock और रोमन रेंस के मैच के बारे में खुद बात करिए Triple H ने, उनके इस मैच को लेकर क्या प्लान्स हैं। इसके अलावा गाइस इस वीडियो में सुपरस्टार स्पेक्टेकल के बारे में थोड़ी सी बात होगी। WWE अनाउंस करने वाली है royal rumble से पहले ही कि men's royal rumble मैच में 30 पे कौन उतरेगा। तो बहुत सारी बातें वीडियो के अंदर, वीडियो को आप लोग लास्ट तक जरूर देखना। और भाई जरा हमारा जो सेकंड चैनल है उसके ऊपर मैंने फौजी की वीडियो डाल दी है, अगर आपका कुछ इंटरेस्ट है, फौजी वर्सेस पबजी बहुत ज़्यादा बातें हो रही हैं तो उसके बारे में मैंने भी वीडियो बनाई है हिमांशु के साथ मिलकर, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर इस समय ऊपर आई बटन पर भी होगा, वहां से जाकर देख लो। और यार जैसा इस चैनल पर सपोर्ट दिखाते हो वहां पर भी दिखा दोगे तो मजा नहीं आ जाएगा आपके भाई को। अब देर नहीं करते ज्यादा, शुरुआत करते हैं सबसे पहले मंडे नाइट रॉ की व्यूअरशिप के साथ। और आपको पता है इस हफ्ते रॉ के एपिसोड में हम लोगों ने क्या एंगल देखा था, जहां पर हमारी एलेक्सा ब्लिस को पड़ गया था आरकेओ, Goldberg और ड्रू मैकिंटायर भी शो के ऊपर थे, पहले से अनाउंस था। लेकिन भाई हालत तो यहाँ पर कुछ ऐसी है नहीं, क्योंकि लास्ट वीक जो रॉ की व्यूअरशिप थी वो थी 1.855 मिलियन व्यूअर्स, और इस हफ्ते की बात करें तो भाई ये नीचे आ चुकी है और रॉ को व्यूअरशिप मिली है 1.820 मिलियन व्यूअर्स। मतलब royal rumble से पहले का रॉ का एपिसोड है, गो होम एडिशन है, ड्रू मैकिंटायर, Goldberg सब कुछ पहले से एडवर्टाइज है, बहुत सारी चीजें एडवर्टाइज थी, बट स्टिल जो फैंस है ना यूएसए के, उनका ऐसा लगता नहीं है रॉ को देखने में ज़्यादा इंटरेस्ट है। और अब इसमें कोई नई बात भी नहीं है भाई, हर बार जो रॉ का एपिसोड है उसका हाल ऐसा ही हो रहा है। पता नहीं WWE को ऐसा क्या करना पड़ेगा जिससे रॉ की रेटिंग्स बढ़ जाए, लेकिन हाल तो भाई अभी भी WWE का बेहाल है। अगली स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं और ये जुड़ी है royal rumble men's royal rumble match के 30 नंबर के स्पॉट से। आपको royal rumble मैच देखने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपको उससे पहले ही पता चल जाएगा कि इस नंबर पर कौन उतरने वाला है। कोई मैं आपको रूमर स्पेकुलेशन नहीं बता रहा, बल्कि कंफर्म चीज बता रहा हूँ। जैसे मैंने आपको भी बताया नहीं था कि जो WWE बैक स्टेज का शो है जहां पर हमारी रेने यंग आती है, वो शो को होस्ट करती है, उन्होंने उन्होंने तो नहीं, WWE on Fox के ट्विटर अकाउंट ने इस बात को बताया कि अगर आप WWE बैक स्टेज का शो देख रहे हो ना तो आपको विमेंस royal rumble में 1 और 2 पर कौन आएगा और men's royal rumble में 30 नंबर पर कौन आएगा, ये आपको उसी वाले शो से पता लग जाएगा। <laughs> अब इसमें सबसे बेकार चीज़ क्या है, चलो 30 नंबर का हमको स्पॉट पता चल जाएगा जिसके लिए लोग सबसे ज़्यादा एक्साइटेड रहते हैं, लेकिन हमको men's royal rumble मैच देखने से पहले ही पता होगा कि 30 नंबर पर कौन आ रहा है। तो या तो हमारी खुशी, या तो कुछ लोगों को ये चीज़ बहुत अच्छी लग रही होगी या फिर बेकार लग रही होगी। मेरे हिसाब से तो यार अगर सरप्राइज रहने देते तो सही रहता, लेकिन अब जो भी है भाई ज़्यादा मैं इसके बारे में कंप्लेन करूंगा नहीं। तो बैक स्टेज के शो का वेट करो, आपको ये जो बड़ी चीज़ें वो पता लग जाएगी। मैं तो अब ये सोच रहा हूँ कि अब अगर WWE 30 नंबर का स्पॉट रिवील कर रही है तो कोई बड़ा बम वाला नाम ले आओ, तब तो फिर मज़ा भी आएगा, फिर हम कहेंगे कि चलो रिवील कर दिया, अब जो एक्साइटमेंट है men's royal rumble मैच की वो और भी ज़्यादा है। नेक्स्ट स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं और ये जुड़ी है WWE सुपरस्टार स्पेक्टेकल के शो से। अब मैंने इससे पहले वीडियो बना दी है पूरे शो की, अगर आपने नहीं देखी है तो भाई जाकर उसको देख लेना चैनल के ऊपर। पूरा शो कैसा था सब कुछ मैंने बताया, मैं खुद थंडर डोम के अंदर था, तो अगर आपको देखना है उसे मेरा क्या एक्सपीरियंस था सारी बातें मैंने आपको बताई हैं। और मैंने आपको उस वीडियो में कहा नहीं था कि Kavita Devi जो है नहीं आ पाई थी क्योंकि वो जो है इंडिया में ही नहीं थी, और इसके पीछे का रीज़न एग्जैक्टली तो नहीं सामने आया, लेकिन ये पता चल गया कि Kavita Devi के जो फैमिली में वो कुछ इश्यूज थे, इसकी वजह से उनको यूएसए से वापस से इंडिया जाना पड़ गया था और इसीलिए WWE ने एकदम लास्ट मोमेंट पर चेंज किया। और सरीना संधू जो कि हमको विमेंस मैच में देखने को मिलती है, उनका मैच में आने का कोई प्लान था नहीं, तो Kavita Devi क्योंकि चली गई थी इसलिए WWE को कोई रिप्लेसमेंट ढूंढनी थी और हमको सरीना संधू वहां पर देखने को मिलती है। तो छोटी सी अपडेट थी जो कि मुझे लगा आपके साथ शेयर कर देनी चाहिए। हम लोग चलते हैं अपनी अगली स्टोरी की तरफ और गाइस ये जुड़ी है WWE champion Drew McIntyre से। और हमारे Drew McIntyre ने पता क्या कहा है, उन्होंने कहा है कि मैं फींड के साथ इस समय मैच नहीं लड़ना चाहता। अब अगर मैं आपको सिर्फ इतना स्टेटमेंट दूंगा तो दिमाग में आपकी सौ बातें आएंगी, क्या Drew McIntyre फींड से डरते हैं, क्या उन्होंने रैंडी ऑर्टन का हाल देख लिया तो वो फींड से नहीं लड़ना चाहते। लेकिन गाइस इसके पीछे रीजन कुछ अलग है। और यहाँ पर Drew McIntyre ने यह कहा कि देखो इस समय मैं WWE चैंपियन हूँ और जो फींड का कैरेक्टर है ना वो मेरे को लगता नहीं है कि WWE चैंपियनशिप के लिए फ्यूड के लिए मेरे साथ किसी तरीके से जमता है या फिर सूट करता है। उन्होंने यहाँ पर बात करी कि जिस तरीके से मैंने WWE चैंपियनशिप का अपना रेन बनाया, यहाँ पर ऑनर की बात है, यहाँ पर रिस्पेक्ट की बात है, यहाँ पर मैन टू मैन फाइट करने की बात है, और फींड का जो कैरेक्टर है ना वो बहुत ही ज्यादा यूनिक है। तो शायद सिनेमैटिक मैच इसके बारे में तो पहले Drew McIntyre ने कह दिया कि देखो WWE चैंपियनशिप के लिए मेरे को लगता नहीं है कि ऐसे मैचेस करने की जरूरत है। उन्होंने कहा देखो फींड का कैरेक्टर उनको पसंद है, वो बहुत यूनिक है, तो उसके लिए एक अलग चीज प्लान होनी चाहिए। रेसलिंग या फिर बिल्कुल जैसे प्रॉपर ट्रेडिशनल रेसलिंग होती है उसके हिसाब से उन्होंने नहीं कहा कि WWE चैंपियनशिप के लिए मेरा और फींड का मैच होना चाहिए। और भाई इस बात को तो मैं पहले भी चैनल के ऊपर कह चुका हूं कि फींड को ना किसी टाइटल की जरूरत तो बिल्कुल भी नहीं है और ना ही किसी चैंपियनशिप फ्यूड में आने की जरूरत है। बस अगर उनकी स्टोरी लाइन ही WWE बढ़िया करके दिखा देना तो भाई हमको मजा आ जाएगा। एग्जांपल देख लो रैंडी ऑर्टन और फींड का, क्या कोई चैंपियनशिप है यहाँ पर? तो भाई हाल फिलहाल में ना Drew McIntyre जितने भी इंटरव्यूज के अंदर बातें कर रहे हैं, मतलब ऐसा लग रहा है कि बस मजा ही आ जा रहा है भाई बंदे को सुनकर। और एक बार उन्होंने यहाँ पर फिर से बड़ी सही बात करी है। बाकी इसके ऊपर आपके क्या थॉट्स हैं मुझे आप लोग कमेंट करके जरूर बता सकते हो। हम लोग चलते हैं अपनी अगली स्टोरी की तरफ और गाइस ये जुड़ी है The Rock versus Roman Reigns के रेसलमेनिया के मैच से। अब शायद अगर रेसलमेनिया 37 की थीम जो है हॉलीवुड वाली होती तो आपको ये मैच इसी साल देखने को मिल जाता, लेकिन आपको पता है रेसलमेनिया जो 39 होने वाली है WWE ने उसकी थीम को बना दिया हॉलीवुड का। और अभी मैंने आपको बताया नहीं था चैनल के ऊपर कि रोमन रेंस ने कहा था कि सबसे ज्यादा सेंस रेसलमेनिया 39 में मेरे और रॉक के बीच मैच का ही बनेगा। तो यहाँ पर Triple H से इसके बारे में पूछा जाता है कि चलो रोमन रेंस ने तो कह दिया कि वो रॉक को फेस करना चाहते हैं, अब मैच बनाने वाले लोग आप हो तो आप बताओ कि क्या ये मैच हमको देखने को मिलेगा। तो गाइस यहाँ पर Triple H ने यह कहा रॉक के बारे में कि देखो सबसे पहले रॉक का जब से करियर शुरू हुआ है ना, मैं रॉक को तब से जानता हूं, वो बहुत ही हार्ड वर्किंग बंदा है। Triple H ने यहाँ पर थोड़ी सी WWE की तारीफ करी जो कि मेरे को लगता है बहुत सही है। उन्होंने कहा कि बहुत सारी मूवीज रॉक ने बनाई है, लेकिन इस बात को मैं गारंटी कर सकता हूं कि रॉक की पूरी बॉडी में कभी भी गूज बम्प्स नहीं आए होंगे, जबकि WWE के रिंग में जब वो उतरते हैं तब उनको जरूर ऐसा फील होता होगा। उन्होंने ये भी कहा कि रॉक कितने हार्ड वर्किंग बंदे हैं, एक ही बंदा जो कि रॉक से ज्यादा हार्ड वर्क करता है वो है विंस मैकमैहन। और यहाँ पर Triple H ने पूरा खुला खुला बोल दिया कि देखो फैंस इस मैच को देखना चाहते हैं और जो चीज फैंस चाहते हैं वो चीज हम WWE टेलीविजन के ऊपर करवाने की पूरी कोशिशें करते हैं और सारी बातें एट the end rock के ऊपर डिपेंड करती हैं। अगर रॉक मैच करना चाहते हैं, और रॉक के बारे में तो मैंने आपको बताई है कि कैसे उन्होंने खुद कहा था कि अगर वो WWE में एक और मैच के लिए वापस आ रहे हैं तो अपोनेंट कोई और नहीं बल्कि ट्राइबल चीफ रोमन रेंस ही होंगे। तो अगर रॉक का आने का मन है और उनका शेड्यूल उनको अलाउ करता है तो भाई रेसलमेनिया 39 के लिए ये वाला मैच जो है आप उसको लॉक समझ सकते हो। तो भाई यहाँ पर कह सकते हैं ना कि जब बड़ी अच्छी चीज़ होनी होती है तो उसके लिए हमको थोड़ा सा वेट करना पड़ता है। भाई अभी तो दो साल बाद की बात है जब ये मैच होगा, लेकिन अभी से जिस तरीके से इसके बारे में हाइप बन रही है, सोचो जब ये मैच हमको देखने को मिलेगा तो कितना कमाल होगा। बस रॉक जो है थोड़ा सा अपना टाइम निकाल लें, फिजिक या फिर शेप में रहने की तो रॉक की कोई बात है नहीं, मुझे तो लगता है भाई वो पैंसठ सत्तर साल के भी हो जाएंगे तब भी वो उतने ही कमाल के लगेंगे जितने आज के लगते हैं। तो भाई यही सीन था Triple H ने जो कहा रॉक और हमारे रोमन रेंस के मैच के बारे में। बाकी एक्साइटमेंट तो इस मैच को लेकर अभी से, भली मैच जो है सालों के बाद होने वाला है। अगली स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं और ये आज की हमारी फाइनल स्टोरी है। और जैसे कि मैंने वीडियो के स्टार्ट में कहा, wwe प्लान कर रही है कंट्रोवर्शियल फिनिश जो कि हमको मेंस रॉयल रंबल मैच में देखने को मिल सकता है। और जब मैं कंट्रोवर्शियल चीजों की बात कर रहा हूँ वो भी wwe के अंदर, तो आपको पता है कंट्रोवर्सी का लेवल ये नहीं होता, कंट्रोवर्सी का लेवल होता है ये, और शायद मेरे कैमरे की स्क्रीन से भी ऊपर चला जाएगा मामला, इतना ऊपर रहता है। तो गाइस रेसल वोर्स जो कि काफी रिलायबल सोर्स है, मैंने इन, इनकी तरफ से आपको बहुत सारी बातें बताई हैं। इन्होंने एक ट्वीट किया जो कि आप लोग देख भी सकते हो यहाँ पर आपकी स्क्रीन के ऊपर। उन्होंने कहा कि उनको एक सोर्सेज की तरफ से मेंस रॉयल रंबल मैच की बुकिंग को लेकर एक बात पता चली है। और रेसल वोर्स यहाँ पर लिखते हैं, there is a finish that scares the death out of me and that's legitimately getting heavy consideration. अब इसका मतलब रेसल वोर्स यहाँ पर ये बता रहे हैं कि WWE men's royal rumble match के अंदर एक ऐसा फिनिश प्लान कर रही है जो कि सभी को डरा देगा, मतलब डरा देगा इन द सेंस कि wwe कुछ ऐसा करने वाली है जो कि फैंस को शायद या तो पसंद नहीं आने वाला, but at the same time वो होने वाला है बहुत ही ज्यादा कंट्रोवर्शियल। आप इसको कंपेयर कर सकते हो वैसे जैसे हमको देखने को मिला था सऊदी अरेबिया के अंदर जब फींड हार गए थे और गोल्डबर्ग बन गए थे नए हमारे यूनिवर्सल चैंपियन, जो कि कंट्रोवर्शियल भी था और साथ ही साथ ऐसा था जिसके ऊपर फैंस की अटेंशन आई थी, but at the same time वो चीज फैंस को पसंद नहीं आई थी। तो wwe कुछ ऐसा मेंस रॉयल रंबल मैच के लिए इस साल प्लान कर रही है। अब जैसी ये बातें सामने आई, लोग स्पेकुलेशन कर रहे हैं कहीं ऐसा तो नहीं होने वाला कि गोल्डबर्ग इस बार रॉयल रंबल जीत जाएंगे या फिर ब्रॉक लेसनर रिटर्न करके जीत जाएंगे, क्योंकि हम अगर अपने वैसे नॉर्मल कैजुअल फैंस की बात करें तो उनको ये चीज़ पसंद आ जाएगी, लेकिन जो हमारे कहते हैं ना कंप्लेंट करने वाले फैंस हैं उनको ये चीज़ पसंद नहीं आने वाली। तो कुछ ना कुछ भाई कंट्रोवर्शियल होने वाला है। मेरे को ये लग रहा है कि कहीं गोल्डबर्ग तो नहीं जीतने वाले या फिर डेफिनेटली ब्रॉक लेसनर के रिटर्न का चांस है, तो क्या पता वो आपको सीधा रॉयल रंबल जीतते हुए दिखाई दे जाए। तो ऐसे में यहाँ पर नई नई स्पेकुलेशन सामने आ रही है। अभी इसके बारे में आने वाली वीडियोस के अंदर भी हम लोग और ज्यादा बात करेंगे। शायद जो कल वीडियो आएगी वहां पर मैं आपको John Cena and Brock Lesnar के बारे में अपडेट दूंगा, लेकिन फिलहाल ये बात मेरे को पता चली जो कि डेफिनेटली मैंने आपके साथ शेयर करनी जरूरी समझी। बाकी आपको क्या लगता है क्या वो हो सकता है कंट्रोवर्शियल फिनिश, आप लोग कमेंट करके मुझे जरूर बता सकते हो। ये वाली वीडियो गाइस अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक कर दो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है फौजी वाली वीडियो का, उसको जाकर जरूर देखना, और चैनल को कर लो हर बार की तरह नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब कर दो और नोटिफिकेशन बेल ऑन, क्योंकि इस चैनल के ऊपर आपको प्रो रेसलिंग से जुड़ी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस डेली जानने को मिलती रहती हैं। So see you guys in my next video.